नमस्ते दोस्तों, Soft Learn के लर्निंग सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। ठंडी का मौसम शुरू हो रहा है, दिसंबर महीना है और बच्चों को थोड़े ही दिन में क्रिसमस की छुट्टियाँ भी लगने वाली हैं। तो ये सब देखते हुए बच्चों को कैसे हम एंगेज रख सकते हैं, बच्चों को क्या एक्टिविटीज़ हम करा सकते हैं, इसके बारे में आप सब लोग ज़रूर सोच रहे होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ विंटर थीम के worksheets जो हम बच्चों से करा सकते हैं। इन worksheets का एज ग्रुप जो है वो लगभग तीन से चार साल की उम्र का है, लेकिन आप आपकी क्रिएटिविटी के अनुसार इसको बढ़ा भी सकते हो। सबसे पहला जो वर्कशीट है वो है कलरिंग वर्कशीट। ये इसमें मैंने एक सांता क्लॉज बनाया हुआ है। सांता क्लॉज बहुत इजी है ड्राइंग बनाने के लिए, मैं आपको इसकी टिप भी बताऊंगी। तो इसको आप बच्चों को कलर करने के लिए बोल सकते हैं। डेफिनेटली सांता क्लॉज है तो लाल और ब्लैक कलर में इसका कॉम्बिनेशन रहेगा और जो बाल है वो वाइट कलर के रहेंगे। आप बच्चों को Santa Claus red, black and white colour में कलर करने के लिए बोल सकते हैं। बच्चों को अपना इमेजिनेशन भी इस्तेमाल करने दीजिए, अगर बच्चे कुछ और कलर भी देना चाहते हैं। इस प्रकार से सांता क्लॉज कैसे निकालना है इसका मैं एक शॉर्ट आपको बताती हूँ कि आपकी उंगलियां आपको ऐसे रखनी है जिस प्रकार से मैंने रखी है। आप देख सकते हैं कि ऐसे उंगलियां रखने से जो है आपको सिर्फ आउटलाइन बनानी है, तो ये बेयर बन जाएगा और जो हाथों की आउटलाइन बनती है उसमें सांता क्लॉज का चेहरा बन जाएगा। तो इस प्रकार से आपको सांता क्लॉज बनाना है और उसको जब आप रिवर्ट करोगे तब आप उसके बाल और कैप आगे बना सकते हो। तो ये बहुत सिंपल आइडिया है सांता क्लॉज ड्रॉ करने का। तो आप भी इसी प्रकार से ड्राइंग बना सकते हैं और ये कलरिंग वर्कशीट बच्चों को दे सकते हैं। नेक्स्ट वर्कशीट की बारी आती है। नेक्स्ट वर्कशीट में मैंने जिंजर ब्रेड बनाया हुआ है। जिंजर ब्रेड भी एक स्टोरी का कैरेक्टर है जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। इस जिंजर ब्रेड में मैंने अलग-अलग शेप निकाले हैं, जैसे उसकी स्माइल है तो सेमी सर्कल निकाला है, हाथों पर भी सेमी सर्कल निकाला हुआ है। उसी के साथ उसका जो कोट है उस पर मैंने स्क्वायर निकाले हुए हैं और कोट के जो बटन है उस पर सर्कल निकाला हुआ है, नाक भी सर्कल किया हुआ है। तो इन शेप्स को कलर कोडिंग दिए हुए हैं, जैसे ऑरेंज है, ग्रीन है और रेड है। तो इन कलर कोडिंग के हिसाब से ही बच्चों को कलरिंग करनी है। तो ये भी कलरिंग एक्टिविटी है, लेकिन इसमें जो है बच्चों को इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं, साथ ही साथ कलर कोडिंग को भी फॉलो करना है। तो ये बच्चों के लिए थोड़ा सा टफ टारगेट हो गया। आगे जो है, ये है एक रेंडियर बना हुआ है और रेंडियर को नंबर्स दिए हैं, उन नंबर्स के साथ कलर कोडिंग दिया हुआ है। तो nursery के बच्चों को नंबर जस्ट इंट्रोड्यूस हुए होते हैं तो उनको ये नंबर्स के साथ वाला कलर कोडिंग बहुत पसंद आता है। इसमें मैंने वन नंबर दिया है उसके हॉर्न्स को, तो डार्क ब्राउन या ब्लैक कलर के हॉर्न्स यहाँ पर बनाने हैं। जैसे तीन नंबर में है तो ब्राउन कलर देना है रेनडियर को, और फोर्थ नंबर पर है रेड कलर, तो जो स्कार्फ है उसको रेड कलर बच्चों को देना है। इस प्रकार से ये रेनडियर बच्चे कलर कर सकते हैं। ये विंटर थीम पर बेस्ट है तो ऑब्वियसली बच्चों को अच्छा लगेगा। और सांता क्लॉज के साथ साथ आप रेनडियर के पोस्टर्स भी बच्चों के रूम में लगा सकते हैं और एक विंटर थीम क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है ट्रेसिंग एक्टिविटी। ट्रेसिंग एक्टिविटी में यहाँ पर एयरवेव्स दिखाए हुए हैं, जो हवाएं चल रही है और वो क्लाउड्स को जो है वो उड़ाकर लेकर जा रही है, इसलिए बहुत ठंडा मौसम आ गया है। इतना ठंडा आ गया है कि यहाँ पर बर्फ गिरना चालू हो गए हैं, तो माउंटेन्स पर क्या है, बर्फ गिर रही है और अर्थ का रोटेशन भी अभी चेंज हो रहा है। तो इस प्रकार से आप बच्चों को समझा सकते हैं कि विंटर आखिर आता क्यों है। साथ ही साथ उनको ये ट्रेसिंग एक्टिविटी जो वेव पैटर्न है या माउंटेन पैटर्न है या हॉप पैटर्न है, इसकी एक्टिविटी आप बच्चों से करा सकते हो। नेक्स्ट जो वर्कशीट है वो है जिसमें विंटर कैप बनी हुई है और साथ ही साथ विंटर कैप में अलग-अलग शेप्स बने हुए हैं। तो पहले तो ये कलरिंग एक्टिविटी हो गई जिसमें कि शेप्स को कलर करना है, कैप को कलर करना है, लेकिन उसमें भी कलर कोड्स दिए हुए हैं, जैसे ब्लू कलर है, ऑरेंज कलर है, ग्रीन है और रेड है। तो जो शेप में जो कलर दिया हुआ है उसी को यहाँ पर कलर करना है। सारे रेक्टेंगल्स हो जाएंगे रेड कलर में, उसी के साथ सारे ट्रायंगल्स हो जाएंगे ब्लू कलर में, सर्कल्स हो जाएंगे ग्रीन कलर में। इस प्रकार से कलरिंग देना है और उनको काउंट भी करना है कि कितने शेप्स हैं कैप में और वो शेप्स के नंबर्स यहाँ पर लिखना है। तो ये मैथ्स की वर्कशीट हो गई जिसमें विंटर कैप यानी कि एक विंटर वेयर, सीजनल वेयर हमने निकाला हुआ है।
आगे के थीम में क्रिसमस ट्रीज बने हुए हैं और क्रिसमस ट्री में लेयर्स हैं। तो पहले तो इनको भी बच्चों ने कलर करना है, साथ ही साथ वो कितने लेयर्स हैं उन लेयर्स को काउंट करके उसका नंबर इस बॉक्स में लिख देना है। तो ये काउंटिंग एक्टिविटी बच्चों के लिए हो गई। और ये जो है, ये जो ट्रीज पर डेकोरेट करने के लिए हम बॉल्स लगाते हैं, वैसे बॉल्स बने हुए हैं या जिसको बल्ब भी बोल सकते हैं। तो उन बल्ब में हर एक लेटर लिखा हुआ है। तो ये मिसिंग लेटर की एक्टिविटी बच्चों से करा लेनी है, जिसमें बच्चे ए के बाद क्या आता है, बी आता है, सी आता है, इस प्रकार से लेटर्स लिखते जाएंगे जेड तक। ठंडी का मौसम जैसे ही आता है तो अलग-अलग फ्रूट्स बाज़ार में अवेलेबल हो जाते हैं। तो बच्चों को फ्रूट खाने के लिए एनकरेज करना है। तो winter season में कौन-कौन से फ्रूट खाने चाहिए, तो एप्पल है, स्ट्रॉबेरी है, पॉमग्रेनेट है या कीवी है, ये फ्रूट्स winter season में खाने चाहिए या ज़्यादातर से ये सारी फ्रूट्स winter season में अवेलेबल होते हैं जिसकी मिठास भी बढ़ जाती है। तो ये फ्रूट्स को काउंट करना है, कलर करना है और उसका नंबर जो है इन बॉक्सेस पे लिखना है। ये एक्टिविटी है कलरिंग कम मैथ्स वर्कशीट की। आगे चलते हैं, यहाँ पर है इंग्लिश की एक्टिविटी। ये पी इज फॉर पपाया बनाया हुआ है और पपाया भी ठंडी के मौसम में खाना चाहिए बच्चों ने, जिससे कि गर्माहट शरीर में बढ़ती है। ये सारे जो लेटर्स बने हुए हैं इसमें बच्चों को पी ढूंढना है और सिर्फ पी को कलर करना है। तो बी पी के जो सिमिलर दिखने वाले वर्ड्स है, जैसे बी है, डी है, क्यू है, वो इसमें बने हुए हैं, तो उनको कलर नहीं करना है। सिर्फ पी को ढूंढकर यानी कि स्क्रीनिंग करके फाइंड आउट करके बच्चे इसमें कलर करेंगे। नेक्स्ट जो वर्कशीट है वो थोड़े से बड़े बच्चों के लिए है, या तो आपने अगर टू लेटर वर्ड्स बच्चों को सिखाना चालू किया है तो आप इस वर्कशीट को करवा सकते हैं, जिसमें कि एक क्रिसमस ट्री बना हुआ है और उसमें लेटर्स दिए हुए हैं ए, टी, ओ, एस और एन। तो इन लेटर्स को यूज़ करते हुए क्या-क्या वर्ड्स बनते हैं, तो ए टी बनता है at, as, an, to, so, no. इस प्रकार से टू लेटर वर्ड्स बनते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर भी वो वर्ड्स कॉपी हो सकते हैं। तो आप एक ही वर्कशीट को अलग-अलग वे में बनवा सकते हैं, जैसे फॉर्म वर्ड्स हैं या कॉपी वर्ड्स हैं, उसी के साथ मिसिंग लेटर्स आप दे सकते हैं। जैसे कोई थ्री लेटर वर्ड दे दिया या टू लेटर वर्ड भी दे दिया तो उसमें कौन सा लेटर मिसिंग है वो आप फाइंड आउट करने के लिए बोल सकते हैं। या तो फाइंड द लेटर्स जैसे एक्टिविटी भी सिंपल एक्टिविटी बच्चों के लिए दे सकते हैं, या सर्कल वावल्स जैसी एक्टिविटी दे सकते हैं। जैसे आप देख पाओगे कि इसमें वावल्स कौन से हैं, तो ए और ओ ये वावल्स हैं, तो आप उनको बच्चों को बता सकते हैं कि वावल्स को सर्कल करें। इस प्रकार से आप ये एक्टिविटी थोड़े बड़े बच्चों के लिए या जिनको टू लेटर वर्ड्स इंट्रोड्यूस हुए हैं उनके लिए आप बना सकते हैं। आगे यहाँ पर स्नोमैन बना हुआ है। स्नोमैन को भी बच्चे बहुत पसंद करते हैं और स्नोमैन में यहाँ पर कुछ नंबर्स बने हुए हैं जिसमें बच्चों को एट नंबर ढूंढना है और उसको या तो सर्कल करना है या तो कलर करना है। तो आप ऐसे कुछ वर्कशीट्स बच्चों के लिए बना सकते हैं। स्नोमैन को बच्चे कलर भी कर सकते हैं, जैसे स्कार्फ है, स्नोमैन की हैट है, नाक है, उसको बच्चे कलर भी कर सकते हैं। लास्ट वर्कशीट है, ये थोड़ी सी बोनस वर्कशीट है जो किसी सब्जेक्ट रिलेटेड नहीं है, ले, लेकिन यहाँ पर पैटर्न कॉपिंग की वर्कशीट मैंने बनाई है। इसमें क्या किया है कि सॉक्स बने हुए हैं और बच्चों को सॉक्स का जो पैटर्न है वो सारे वर्कशीट्स में कॉपी करना है। उसी तरह से जो कलर दिया है उस कलर में बच्चों को सॉक्स कलर भी करने हैं। तो यहाँ पर सर्कल बने हुए हैं, यहाँ पर ट्रायंगल्स बने हैं, यहाँ पर स्ट्रेट लाइन बनी हुई है और यहाँ पर जो है बॉर्डर्स पर लाइंस बने हुए हैं। तो इसी प्रकार से वो हर एक सॉक्स में पैटर्न बनाएंगे और उनको कलर भी करेंगे। तो इस प्रकार से पैटर्न कॉपिंग की ये वर्कशीट है। तो ये सारी वर्कशीट्स आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइए। और अलग-अलग टॉपिक पे जैसे फाइंड लेटर्स हो गया या काउंट द ऑब्जेक्ट्स हो गई या राइट द मिसिंग लेटर हो गया, फिर काउंट एंड कलर की ट्रेसिंग वर्कशीट्स की एक्टिविटी हो गई। इस प्रकार से अलग-अलग वर्कशीट्स बच्चों के लिए बने हुए हैं। इन आइडियाज से आप भी वर्कशीट्स बना सकते हैं और बच्चों को एंगेज रख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आपके कमेंट्स मेरे तक ज़रूर पहुंचाइए और कुछ टॉपिक्स आपके दिमाग में आते हैं तो उन टॉपिक्स पर भी मैं वीडियोस बना सकती हूँ। आप प्लीज़ कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइए कि कौन से टॉपिक्स पर मैंने वीडियोस बनानी चाहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक छुट्टियां एंजॉय करें, बच्चों के साथ क्रिसमस को एंजॉय करें और साथ ही साथ इन सर्दी के मौसम में आपका सेहत का ख्याल भी आप ज़रूर रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।